Hello my YouTube family, welcome to Sneha home kitchen. तो आज हम बनाएँगे आलू के पराठे। आलू के पराठे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले कढ़ाई में तेल को गरम कर लिया है। इसमें राई डाल दी है, जीरा डाल दिया है, सौंफ डाल दिया है और कटा हुआ प्याज डाला है। प्याज को हम हल्का ब्राउन होने तक ही पकाएँगे। हमने आलू पहले से उबाल कर रखे थे। इन आलूओं को मैश कर लेंगे। मैंने तीन आलू लिए हैं। अब देख सकते हो आलू उबले हुए हैं। इन्हें हम मैशर से मैश कर लेंगे। हमारे प्याज भी ब्राउन हो चुके हैं। अब इसमें मैंने हरी मिर्ची और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। कुछ सेकंड इसे चलाने के बाद इसमें डाल दिए हैं लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और नमक। इसे कुछ सेकंड लाल मिर्ची को भी पकाएँगे। फिर इसमें डाल देंगे हल्दी पाउडर। जब हल्दी पक जाएगी थोड़ी सी, उसके बाद इसमें डाल देंगे उबले हुए आलू जो मैश करके रखे हुए थे। इन्हें अच्छे से मिला देंगे। अब इसे ठंडा होने के लिए अलग बाउल में निकाल लेंगे। अब मैंने इसमें थोड़ी सी शक्कर और गरम मसाला डाल दिया है और थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया काट कर डाल देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे रख देंगे साइड में। हमने आटा लगा लिया है। आटा नॉर्मल रोटी जैसा ही लगाया है, जैसे हम डेली रोटी बनाते हैं ऐसा। अब एक आटे का पेड़ा ले लेंगे और इसे इस तरह से कटोरी का आकार दे देंगे। इसमें हम अब आलू की स्टफिंग डाल देंगे और इसे धीरे धीरे करके पूरा फोल्ड कर लेंगे। इसे पूरी तरह से पैक करने के बाद दोनों हाथों के बीच में अच्छे से चिकना कर लेंगे और थोड़ा सा पलथन लगाकर इसे रोल कर लेंगे। इसे हल्के हाथों से ही बेलना है, ज़्यादा वज़न नहीं देना है। अब इसे हम गर्म तवे पर डाल देंगे और उलट पुलट करते हुए तेल और घी की सहायता से सेक लेंगे। घी और तेल लगाते हुए सेक लेंगे। एक मैंने पराठा और बनाया है जो अलग तरीके से बनाया है। मैं तेल लगा रही हूँ। तेल लगाते हुए उलट पुलट करके इसे गोल्डन ब्राउन सेक लेंगे अच्छे से। कम टेम्परेचर पर सेकेंगे तो अच्छा करारा सिकेगा और टेस्ट भी अच्छा लगेगा। हमारा पराठा बनकर रेडी है। इसे अचार, सॉस, दही के साथ सर्व करें। Thank you for watching.